नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णाकांत आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, अब आपके एग्जाम में मात्र सात से आठ दिन का समय बचा हुआ है। अब आपको ओनली सिर्फ रिवीजन करना है, नई चीज़ों को कुछ भी नहीं पढ़ना है। जो प्रीवियस चीज़ें आप पढ़े हैं उनका सिर्फ आपको रिवीजन देना है। अभी आपको ऑब्जेक्टिव पे ज़्यादा फोकस देना है। ऑब्जेक्टिव को आप अच्छे से, ऑब्जेक्टिव के लिए सिर्फ क्वेश्चन बैंक का ऑब्जेक्टिव सारा देख के जाइए। और जो मैं ये वीडियो डाल रहा हूँ, तीन चार पाँच स्लाइड में हमारा वीडियो आएगा, वो वीडियो आप सारा का सारा जाकर देख लीजिएगा। आज हम पैंतीस ऑब्जेक्टिव करेंगे, पैंतीस ऑब्जेक्टिव करेंगे नेक्स्ट वीडियो पार्ट में पैंतीस ऑब्जेक्टिव करेंगे। उससे पहले मैं बता देना चाहता हूं दोस्तों कि फिजिक्स, फिजिक्स और chemistry का, फिजिक्स और chemistry का subjective question, long question answer, short question answer अपने चैनल पर पहले से डाल दिया गया है, वहां पे जाइए। उससे फालतू आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। वही जो दस क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन में से आपके सीधे एग्जाम में तीन छः क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन जो भी लिखना आपका हो वो एनी how आ जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव के फिजिक्स का सीरीज हमारा चल रहा था, तो सेट पाँच तक हम लोग अपलोड कर दिए हैं। पाँच सेट में वो हमारा टोटल सीरीज है। इस बार नेक्स्ट हम लोग का chemistry का सीरीज चल रहा है, फर्स्ट पार्ट अपलोड हो चुका है, ये हमारा सेकेंड पार्ट है। पांच पार्ट हर एक सब्जेक्ट का दूंगा, आप पैंतीस में पैंतीस मार्क कराओगे। उससे पहले एक बात और बता देना चाहते हैं कि एग्ज़ाम जैसे ही आपका होगा, एग्ज़ाम के एक घंटे पहले मैं आपको एक क्वेश्चन का सीरीज दूंगा, वो आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। वो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में एक तरीके से मैं क्वेश्चन आउट कर दूंगा, तो वो आपके हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आएगा, तो वो आप तैयारी करके जाइएगा। इसीलिए अभी से क्या करना है आपको, हमारे इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर देना है कि उस समय नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले टाइम पे पहुंच जाए। ग्रेफाइट किस प्रकार का क्रिस्टल है? Which type of crystal is graphite? One का आंसर बी, सहसंयोजक कोवेलेंट बॉन्ड। नेक्स्ट, पिंड केंद्रित घनाकार इकाई सेल में परमाणुओं की संख्या होती है। The number of atoms present in body centred cubic unit cell is. Two का आंसर टू हो जाएगा, two. Next, next question number three हम लोग का है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक नंबर रुक जाइए। क्वेश्चन नंबर हम लोग का थ्री है, विलयन के, विलयन के अनुसंख्य गुणधर्म का उदाहरण है। तीन का आंसर आपका हो जाएगा, थ्री का आंसर सी, क्वथनांक उन्नयन, elevation of boiling point. The an example of colligative property of a solution is क्या होता है? Elevation of boiling point. Next question number हम लोग का है फोर, फोर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन से पदार्थ सबसे अधिक हिमांक अवनमन उत्पन्न करता है? चौथा का आंसर हो जाएगा K two S O four. Which of the following substance produce maximum depression of freezing point K two S O four. Next question number हम लोग का है फाइव, द्रवित NaCl के वैद्युत अपघटन से कैथोड पर मुक्त होता है, तो पांचवा का आंसर बी सोडियम हो जाएगा। The substance deposited at cathode during the electrolysis of molten NaCl is sodium. Five का आंसर हो जाएगा बी। छठा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छठा नंबर हम लोग का क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रोड का मानक ऑक्सीकरण विभव plus zero point seven six volt है, तो इसका मानक अवकरण विभव क्या होगा? तो छठा का आंसर हमारा हो जाएगा सी। छठा का आंसर जो हो जाएगा C minus zero point seven six volt. आप अंग्रेजी माध्यम वाले भी देख लीजिए, if the standard oxidation potential of electrode इतना then its reduction potential is zero minus zero point seven six volt. Next, चीनी के प्रतिलोपन को ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज बनाने की अभिक्रिया को निम्न प्रकार से दर्शाया जाता है। सातवां का आंसर सी, छद्म प्रथम कोटि की, छद्म प्रथम कोटि की pseudo first order. The inversion of cane sugar to produce glucose and fructose is represented by the reaction pseudo first reaction. Next है, किस अभिक्रिया का वेग निम्नांकित प्रकार से व्यक्त होगा? वेग बराबर के ए स्क्वायर बी, निम्नलिखित अभिक्रिया की कोटि क्या होगी? आठवां का आंसर बी थ्री, आठवां का answer B three. The rate of chemical reaction expressed as rate K A square B, the order of reaction would be, आठवां का आंसर बी। नेक्स्ट, विद्युत क्षेत्र के प्रभाव से कोलाइडी कणों का गमन कहलाता है। नाइन का आंसर हो जाएगा बी, टिंडल प्रभाव, Tyndall effect. The migration of colloidal particles under the influence of electric field is called Tyndall effect. Next question है question number ten. Question number ten है, वह प्राकृतिक पदार्थ जिससे धातु का निष्कर्षण फायदेमंद होता है क्या कहलाता है? दसवां का आंसर ए हो जाएगा अयस्क। दसवां का आंसर ए अयस्क। The natural substances from which of the extraction of metal is profitable is called ore. Next, cyanide विधि द्वारा प्राप्त धातु है। साइनाइड विधि द्वारा प्राप्त धातु है C silver, C silver. The metal obtained by cyanide process is silver. Question number हम लोग का है बारह, बारह नंबर क्वेश्चन हम लोग का है, निम्नलिखित में कौन हाइड्रोजन बंध नहीं बनाता है? बारह का आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा S C L. Which of the following does not form hydrogen bond, S C L. Next, S eight में सल्फर का ऑक्सीकरण संख्या कितना है? तेरह का answer D zero. The oxidation number of sulphur acid is zero. Next है क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित यौगिकों में सबसे प्रबल अम्ल कौन है? चौदह का आंसर डी एच आई। अभी हमारे सभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कि आंसर की सबसे पहले हमारे चैनल पे आता है, तो आंसर की आप एग्जाम से निकलोगे और आंसर की आप मिला लेना, तो इसीलिए अभी चैनल को क्या करना है, आपको सब्सक्राइब कर देना है। The strongest acid among the following E, चौदह का आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, गोताखोरी में श्वसन हेतु यंत्रों में किन गैसों का मिश्रण प्रयुक्त होता है? पंद्रह का answer C helium plus oxygen plus nitrogen. The mixture of which of the following gases in instrument use to respiration of divers. Next C answer.
क्वेश्चन नंबर सोलह, संक्रमण तत्वों का स्थान आवर्त सारणी के अंतर्गत है डी एफ ब्लॉक में। सोलह का आंसर डी एफ ब्लॉक में। सत्रह, सत्रह का आंसर देखिए, सत्रह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन प्रथम संक्रमण तत्वों के श्रेणी के सदस्य नहीं है? सी एम जी। यदि एक दो क्वेश्चन आपको लग रहा है कि हम गलत बता रहे हैं तो आप उसे सर्च कर सकते हैं। Which of the following is not a member of first transition series? सत्रह का आंसर सी हो जाएगा एम जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, लेंथेनाइड संकुचन किस तथ्य के लिए उत्तरदायी है? अठारह का आंसर सी हो जाएगा, जेड आर तथा एच एफ की त्रिज्या की त्रिज्या लगभग समान है। लेंथेनाइड संकुचन किस तथ्य के लिए उत्तरदायी है? तो जेड आर तथा एच एफ की त्रिज्या लगभग समान है, इसलिए उत्तरदायी है। Lanthanide contraction is responsible for which fact radius of Z R and H F are almost similar. Next question number हम लोग का उन्नीस है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हम लोग का निम्नलिखित संक्रमण धातु के आयनों में कौन प्रतिचुंबकीय है? उन्नीस का answer D Z N two plus. The ion of the which of the following transition metal is diamagnetic Z N two plus. Next question, question number twenty, जटिल ion C U N H three के होल फोर प्लस टू पर की संरचना वर्ग तलीय है, तो उस जटिल आयन में सी you two plus का प्रसरण क्या है? बीस का answer T D S P two, D S P two C. The shape of इतना is square planar, the hybridization of C U two plus in the complex है D S P two. Next question number हम लोग का इक्कीस है, P T C two H four C L three minus में पी टी का ऑक्सीकरण संख्या कितना है? इक्कीस का आंसर बताइए, प्लस टू हो जाएगा। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ इतना इज प्लस टू। क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा आप। सेकेंडरी ब्यूटोक्लोराइड का आईएफसी नाम क्या है? तो बाईस का आंसर बी, दो chlorobutane, two chlorobutane. Next question number तेईस, निम्नलिखित में से किस विधि के द्वारा प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी अल्कोहल में विभेद किया जाता है? तेईस का आंसर ए, ऑक्सीकरण विधि के द्वारा। Which of the following method are used to distinguish primary, secondary and tertiary alcohol? तेईस का answer A, oxidation method. Next question number चौबीस, चौबीस नंबर है, निम्नलिखित में किसका प्रयोग निश्चेतक के रूप में होता है? चौबीस का आंसर ए, क्लोरोफार्म के रूप में। चौबीस, which of the following use as anaesthetic chloroform. पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, पच्चीस नंबर हम लोग का क्वेश्चन है, कैल्शियम एसीटेट को गर्म करने से निम्नलिखित कौन प्राप्त होता है? पच्चीस का answer C, acetone. Which of the following is obtained when calcium acetate is heated, acetone. Next है क्वेश्चन नंबर, अल्कोहल में कौन रहता है? छब्बीस, छब्बीस का आंसर ओ एच क्रियामूलक। Which of the one is present in alcohol, O H क्रियामूलक, ओ एच फंक्शनल ग्रुप रहता है। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एल्डिहाइड और कीटोन में विभेद कर सकता है? सत्ताईस का answer A, Fehling विलयन, Fehling solution. Which of the following can difference between an aldehyde and a ketone, Fehling solution. Next क्वेश्चन नंबर हम लोग का अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, प्राइमरी एमीन का कार्यशील मूलक निम्नलिखित में से कौन है? 28 का आंसर बी हो जाएगा एन एच टू। अट्ठाईस का answer B N H two. Which of the following is the functional group of primary amine? N H two. Next है 29 नंबर क्वेश्चन, तनु एवं अल्प क्षारीय के एम एन ओ फोर को घोल को क्या कहा जाता है? 29 का बेयर अभिकर्मक। डाइल्यूट एंड स्लाइटिक एल्कीन के सॉल्यूशन इज कॉल्ड, इसका अंग्रेजी क्या है? Baeyer reagent. नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 30, फिनॉल को जस्ता के पूर्ण के चूर्ण के साथ उबालने पर निम्नलिखित में से क्या बनता है? 30 का answer C benzene. Which of the following is obtained when phenol is heated with Z N? Answer हो जाएगा बेंजीन। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस, इकतीस नंबर क्वेश्चन है, कार्बोक्सिलिक अम्लों का क्रियाशील मूलक है। तो 31 का आंसर सी हो जाएगा C double O H. Next question number हम लोग का है बत्तीस, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, एक कार्बनिक यौगिक की अभिक्रिया A N A S C O three के संतृप्त जलीय विलयन से प्राप्त करने के लिए फट पदार्थ होती है, निम्नलिखित में कौन सा यौगिक है? 32 का आंसर जो हो जाएगा आपका सी हो जाएगा, एसिटिक अम्ल। The organic compound reaction with aqueous concentrated solution NaHCO3 produce effervescence, which of the following is compound? Acetic अम्ल, acetic acid. Next question number है हमारा 33, ईस्टर को निम्नलिखित में से किस सूत्र से व्यक्त किया जाता है? 33 का आंसर बी हो जाएगा R C W R. And ester can be represented by which of the following R C W R. Next है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, नाइट्रोएल्केन में के अवकरण से बनता है। 34 का आंसर हो जाए primary amine. Reduction of nitroalkane gives primary amine. Next question number 35, DNA तथा आरएनए में समान भस्म उपस्थित है। 35 का आंसर हो जाएगा B guanine adenine cytosine. Guanine adenine cytosine common present in DNA RNA. 35 question मैं आपको करवा दिया दोस्तों। 35 के बाद अब नेक्स्ट वीडियो में इसका पार्ट 3 जब आएगा तब 35 वीडियो में आपको करवाऊंगा पार्ट 3 में। अभी आपको सब्सक्राइब कर देना है, अच्छी लगे तो लाइक कर देना। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।